सिख धर्म के गुरूओं को बलिदान के लिए जाना जाता है सिख परंपरा के कई गुरूओं ने सिर जुकाने की बजाए अपने धर्म की रक्षा के लिए बिना किसी हिचक के अपना बलिदान दे दिया फिर चाहे वो सिख गुरू अरजन देव हों या फिर गुरू तेग बहादूर। इसी कड़ी में एक ऐसे सिख गुरू भी हुए जिन्होंने सिखों को अधर्म से लड़ने का तरीका भी बताया। सिखों को एक वीर लड़ा काउम बनाया और धर्म की रक्षा के लिए खालसा पंत बनाया। ये गुरू कोई और नहीं बलकी नौवे गुरू, गुरू तेग बहादूर के पुत्र और सिखों के आखरी और दसमे गुरू, गुरू गोविन सिखी थे। जिन्होंने धर्म की र वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि अपने इतिहास नहीं जानोगे तो खुद को कैसे पहचानोगे गुरू गोविन सिंग का जन्म आज के पटना साहिब में हुआ था जो की पटना बिहार में है बच्पन से ही उन्होंने पढ़ाई लिखाई के साथ-साथ घुर सबारी बंदूग चलाना और से निकोशल के नियम सीखने शुरू कर दिये थे लेकिन इसी बीच एक बड़ी दुर घटना हो जाती है 11 नौमर सन 1675 को जब गुरू गोविन सिंग जी सिर्फ 9 साल के थे तब उनके पिता गुरू तेग बहादुर जी का कटा हुआ सिर अंतिम संसकार के लिए आननपुर साहिब में लाय गया था इस घटना ने उनकी जिन्दगी को बदल कर रख दिया था इसके बाद 19 मार्च 1676 को गोविन सिंग सिखों के दसमे गुरू गोशित हुए गुरू गोविन सिंग जी को पता था कि अभी भी सिख धर्म पर मुगल बादशाहत की टेड़ी नजर है इसलिए जैसे जैसे वो बड़े हुए उन्होंने अपने धर्म की रक्षा के लिए उपाय करने भी शुरू कर दिये थे गुरू गोविन सिंग का बचपन पतना साही में बीता था यहां वो हिंदी पंजावी सीखने के साथ साथ घुरसवारी, बंदूग चलाना और आर्मी ट्रेनिंग से भी गुजर रहे थे जब वो गुरू बनाय गए तो उन्हों अर्बी, फार्सी और संस्क्रिप भी पढ़ाई गए जल्दी ही वो शस्त्र और शास्त्र दोनों कलाओं में पारंगत हो गये उन्हें लगबख सभी धर्मों का ग्यान था ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपनी सिक्षाओं को पहुचाने के लिए उन्होंने चार भाषाओं में कविता लिखना शुरू कर दिया गोविन सिंग जी जैसे जैसे बड़े हुए उन्हें समझ आया कि एकता तभी स्थापित हो सकती है जब लोगों को बराबरी का दर्जा दिया जाए साल 1699 में बैशाखी के तेवहार में उन्होंने अपने शिष्यों को आननदपुर में जमा किया और वहां भीड में उन्होंने ऐलान किया कि पांच ऐसे लोग आ जाएं जो धर्म की रक्षा के लिए अपनी जान दे सकते हों ये सुनकर सबसे पहले लहौर के दयाराम गुरू आए गुरू गोविन सिंग जी उन्हें एक तंबू में ले गए और कुछ देर बाद वो खून से सनी तलवार लेकर बाहर आए ऐसे ही एक एक करके उन्होंने पांच लोगों को तंबू ले जाकर उनकी बली दे दी तलवार में खून देखकर सबको यही लगा कि सबकी बली दे दी गई है लेकिन ऐसा हुआ नहीं थोड़ी देर बाद गुरू इन पांचों को के सरिया कपड़ों के साथ पगड़ी पहना कर सबके सामने ले आए यानि वो सबके साहस की परीक्षा ले रहे थे गोविन सिंग जी ने इन्हें पंज प्यारे कहा यह पांचों लोग अलग-अलग हिंदू जातियों से थे यानि कि सबके टाइटल भी अलग-अलग थे लेकिन उन्होंने सबके टाइटल बदल कर सिंग कर दिया यानि की शेर गुरू ने कहा कि शुब कर्मन ते कबो न तरो मतलब अच्छे काम कभी नहीं छोड़ना है और यहीं से शुरुवात हुई खालसा पंथ की जिसका मतलब था खालिस यानि की पवित्र खालसा के लिए पांच नियम बनाए गए जिनका पहला शब्द कास शुरू होता था इसलिए इन्हें पंच ककार कहा गया केश, कंगा, कडा, कच्छा और क्रिपा गुरू गोविन सिंग ने सैन दल का गठन भी किया हतियारों का निर्मार करवाया और युवकों को युद्ध कला का प्रशिक्षड दिया क्योंकि उनको लगता था कि केवल संगठन से काम नहीं बनेगा सैन ने संगठन बनाना होगा, ताकि समुदाय और धर्म की रक्षा की जा सके उन्होंने खालसा का नारा भी दिया, वाहे गुरुजी का खालसा, वाहे गुरुजी की फते अपने इन कामों से गोविन सिंग जी और प्रसिद्ध होते गए, जाहिर है कि उनकी बढ़ती प्रसिद्धी मुगल बादशा औरंग जेब को हजम नहीं हो रही थी, इसके साथ ही कुछ हिंदू राजा भी थे जिनें उनके एक्ता के सिध्धान्त पसंद नहीं आ रहे थे इसी कड़ी में उनके पडोसी पहाडी राज बिलासपुर के राजा भीम चंद उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं करते थे फिर थक हारकर राजा भीम चंद के बेटे और वारिस अजमेर चंद ने दक्षिड जाकर औरंग जेब से मुलाकात की और गुरु गोविन सिंग को रास्ते से हटाने के लिए उनसे मदद मागी फिर औरंग जेब ने धमकी भरा लेटर लिखा जिसका मतलब था इसलाम को मान लो और मेरी सत्ता को चैलेंज ना करो नहीं तो युद्ध होना तय है औरंग जेब की इस धमकी से बिना डरे गुरु गोविन सिंग जी ने वो मशूर लेटर लिखा जिसे इतिहास में जफर नामा कहा जाता है गुरु ने लिखा कि दुनिया में सिर्फ एक सर्वशक्तिमान इश्वर है लेकिन आप इसको नहीं मानते और लोगों के प्रती भेदभाव करते हैं और उन्हें नुकसान पहुचाने की कोशिश करते हैं जिनका धर्म आपसे अलग है हमारे और आप के बीच शांती कैसे हो सकती है जब मेरे और आप के रास्ते अलग हैं इस लेटर को पढ़ने के बाद और अंगजेब ने पहारी राजाओं के साथ मिलकर आननपुर साहिब पर हमला करवा दिया सरहिन के गवर्नर वजीर खान अपनी सेना लेकर आगे बढ़ा इधर गुरू जी ने भी अपनी सेना को तयार करने का हुक्म दिया मुगलों की सेना बहुत जादा थी इसलिए उन्होंने किले के अंदर ही रहकर लड़ने में भलाई समझी जब युद शुरू हुआ तो इसका फाइदा भी मिला मुगल सायनिकों को निशाना बनाकर सिख तोप्चियों ने जम कर निशाना लगाया और पहले दिन करीब 900 मुगल मार दिये दूसरे दिन खुद गुरु गोविन सिंग जी लड़ाई में शामिल हो गए उनको लड़ता देख सिख दो गुने जोश से भर गए इस दिन भी स्यंकडों मुगल मारे गए थे मुगलों की हार हुई थी इसलिए मुगल सेना ने किले की घेरा बंदी कर दी ताकि जब अनाज खत्म हो तो भूख से परेशान होकर सिख मुगलों की अधिनता को मान ले लेकिन किले में महीनों तक अनाज खत्म ही नहीं हुआ आखिरकार जब अनाज खत्म होने लगा तो किले में भुकमरी की नौबत आ गई गुरुगोविन सिंग को आननदपूर साहिब छोड़ना ही पड़ा सिखों के पहले जथे में महिलाएं, बच्चे, गुरु की मा और चार बेटे भी शामिल थे लेकिन सरसा नदी के पास इस जथे पर मुगल सैनिकों ने हमला बोल दिया इस लड़ाई में कई लोग मारे गए जिसमें गुरुगोविन सिंग जी की मा और उनके दो छोटे बच्चे, जिवरावर सिंग और फते सिंग भी शामिल थे इस लड़ाई में सिख सिर्फ 40 बच कहे थे, लेकिन गुरुगोविन सिंग जी वो थे जिन्होंने कहा था सवा लाख से एक लड़ावा, चिडियनते में बाज लड़ावा, तबे गुरुगोविन सिंग जी नाम कहावा यानि कि उन्होंने हार नहीं माने और अपने बाकी बेटों को लेकर किसी तरह चमकौर पहुँचने में काम्याम हो गए फिर चमकौर में भी उनका मुगलो से सामना हुआ, यहाँ पर उनके पंज प्यारों में मोकम सिंग और हिम्मत सिंग मारे गए उनके बाकी दो बेटों अजीज सिंग और जुझार सिंग की भी यहाँ पर हत्या कर दी गई फिर नाभा में रहते हुए गुरुगोविन सिंग ने औरंग जेब को फार्सी में एक पत्र लिखा इसमें उन्होंने धोखे से हमला किये जाने के लिए औरंग जेब को दोशी ठहराया एक समय ऐसा भी आया कि गुरुगोविन सिंग ने औरंग जेब से मिलने का फैसला किया लेकिन वो अभी मिलने के लिए राजपुताना तक ही पहुँचे थे कि पता चला कि औरंग जेब की मौत हो गई इस तरह गुरु गोविन सिंग जी ने अपने धर्म की रक्षा के लिए अपने पूरे परिवार को खो दिया था लेकिन फिर भी उन्होंने अपने धर्म को कभी भी छोड़ा नहीं और अपने जीवन के अंतिम पडाओ में गुरु गोविन सिंग गोदावरी नदी के किनारे बसे शहर नांदेडा में थे 20 सितंबर 1708 की शाम को जब वो प्रार्थना के बाद अपने बिस्तर पर आराम कर रहे थे तो दो युवा पठानों अताउला खान और जमशेद खान ने गुरु को अकेला पाकर उनके पेट पर छूरे से वार कर दिया उन दोनों को वजीर खान ने भेजा था इस हमले की वज़े से 7 अक्टूबर को उनकी मौत हो गई अपनी मौत से एक दिन पहले भी वो अपने धर्म के बारे में सोच रहे थे उन्होंने 6 अक्टूबर को ऐलान किया कि उनके बाद कोई भी सिख गुरु नहीं होगा और सारे सिख गुरु गुरु गुरंच साहब को ही अपना गुरु मानेंगे तो दोस्तों ये थी कहानी गुरु गोविन सिंग जी की आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और ऐसी तमाम इंटरस्टिंग कहानियों के लिए हिस्ट्री कनेक्ट को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद